पुरे देश में मौसम की आँख में चॉली जारी है। मौसम विभाग कई तेज बारश का इलर्ट जारी करता है। तो कई हीट वेव से बचनी की सला जारी करता है। मौसम विभाग ने जमू कश्मीर में बारश का इलर्ट जारी किया है। आईमडी ने जमू कश्मीर, लदाग और हिमाचल प्रदेश के कुट छेत्रों में गरज, बिजली और तेज हवा के साथ बारिश और बरबारी का अनुवान जताया है। आईमडी ने 16 एप्रल और 17 एप्रल को हर्याणा, चंदिगर, दिल्री और उत्रप्रदेश के इलाकों में तेज हवाओं की भी भविश्यवाणी की है। मंगाल की खाडी से उत्तरपूर्व भारत तक ताजा नमी की संभावना है। जिसके चलते हैं 16 एप्रल और 17 एप्रल को अरुनाचल प्रदेश, असम और मेखाले के अलग-अलग छेत्र में चेटपट गराज और विजली के साथ मध्यम बारिश हो सकती है। आइमडी ने खागा कि 17 और 18 एप्रिल को आंतरिक इलाकों में तापान 14-42 डिफ्री सेल्सिस के बीच रहने की संभावना है। इसके अलावा अगले तीन दिन में कई जगाओं पर रात का तापान 2-4 डिफ्री सेल्सिस तक बढ़ने की संभावना है। आइमडी केंद्र ने लू की आशंका के कारण 5 एप्रिल के लिए कटक, नयागर, टेखनाल, भद्रक और जास्पूर जिलो के लिए पीली चेताबनी जारी की है। आने वाले पाँच दिनों तक ओड़ेसा और अंध्रप्रदेश के तप्तिये छेत्रों में लोगों को तप्ती गर्मी का सामना करना पड़ेगा। आइमडी ने उमस भरी गर्मी का वियानुमान जटाया है। 14 एप्रिल से 18 एप्रिल तक तमिलनाडू, पुड़ुचरी और कराई कलने के छेत्रों में उमस सिभरी गर्मी के संभावना जटायी गई है।